प्रेस के हमारे मित्रों आप साब का यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार आपने इतना समर्थन इस यात्रा को दिया इतनी मद्द की इतनी शक्ति आपने हमें दी इसके लिए मैं सबसे धन्यवाद करना चाहता हूँ दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ इस यात्रा का लक्ष भारत गो जोडने का है जब हमने यह शुरू किया कन्या कुमारी में यात्रा शुरू की तो मैं सोच रहा था कि नफरत को मिटाने की जरूरत है और मेरे दिमाग में था कि इस देश में सब जगे नफरत फैली हुई है मगर जब मैंने चलना शुरू किया तो सच्चाई बिलकुल अलग थी मैंने मीडिया के बारे में कहा शुरुआत में कहा कि हमारे दोस्त हैं दोस्त हैं मगर हमारी बात तीवी पर कभी नहीं दिखाते हैं और वो तो तब भी ठीक है वो ठीक है हमारी बात नहीं उठाएं तो ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है मगर ये एक और काम करते हैं इनकी गलती नहीं है देखिए ये जो यहां कड़े हैं इनसे गुस्सा मत हुई है इनकी गलती नहीं है देखिए मुश्कुरा रहे हैं ये जानते लगान लगी हुई है पीचे से लगान लगी हुई है कि मगर इनके जो चैनल हैं यह भी नफरत फैलाने का काम करते हैं 24 गंटा 24 गंटा हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम ये मीडिया में चलाय जाता है फेलाय जाता है ये देश एक है इन सडकों पर लाकों लोगों से मिला हूँ सारे के सारे एक दूसरे से महबत करते हैं प्यार करते हैं गले लगते हैं हुआ है तो सवाल उठता है क्योंकि यह नहीं कर रहे हैं इनके पीछे जो शक्ति है इनके पीछे जो शक्ति है वो कर रही है तो सवाल कुछ रुष्ता है कि यह क्यों हो रहा है जब सचायए कि देश का आम नागरेख चाहिए हिंदू हो मुस्लिम हो सीक इसाई हो किसी भी जाद का हो वो एक दूसरे से प्यार करता है मौबत करता है एक दूसरे की इजद करता है नब प्रश्चिशन लोग इस देश के एक दूसरे से प्यार करते हैं, मौपत करते हैं, इजड करते हैं देखिए मेरे सामने, ये जैन मंदिर है गुर्दुवारा है, मंदिर है, मस्जिद है ये हिंदुस्तान यह सचाई हैं हिंदुस्तान की और यह नई बात नहीं है यह हजारों साल से इस देश की सचाई है प्यार से यह देश मिलकर एक साथ रहा है तो सवाल उठता है यह जो मीडिया के लोग है यह नहीं जो इनके पीछे हैं यह नफरत क्यूं पहलाना चाहते हैं आपने कभी पूछा अपने आपने आपसे की मीडिया चोप कीज़ घंटा कभी कभी मुपत की बात नहीं करेंगे कभी आपने देखी नहीं ने करने कभी आपने देखे हैं झाल झाल